तभी ग्रैंड मास्टर बताते हैं, अभी हाल ही में मार्शल सोल हाल जेलिंग पास की सामने की जगह को पूरी तरह से कब्जे में कर लिया है, इसलिए मुझे डर है कि जब तक हम जेलिंग पास पर पहुंचेंगे वो लोग हमारे ऊपर अटैक कर लेंगे। इस पर मार्शल जिला कहते हैं, मैंने भी इसके बारे में सोचा है, भले ही हमारे पास ज्यादा सोल मास्टर ना हो, क्योंकि हमारे पास तो मिलियन में ट्रूप्स है, जिसकी वजह से यह हमें बहुत ही एडवांटेज होगा। इसके बाद मार्शल जिलांग बताते हैं, मेरी रिसर्च के मुताबिक मार्शल सोल वालों ने 10 राज्यों पर कब्जा कर रखा है, जिसकी वजह से उसके पास 6 लाख ट्रूप्स है। उनमें से 200,000 ट्रूप्स ने जिंगनलू एम्पायर से लड़ने के लिए गए हैं। अब केवल 4 लाख ट्रूप्स ही ऐसे बचते हैं हमारे ऊपर अटैक करने के लिए काली होंगे। ऐसी सिचुएशन में लड़ते हैं तो हमारे जीतने के चांसेस ज्यादा बढ़ जाते हैं। इस पर टैंशन कहता है, हमारे पास 10 लाख सैनिक है, लेकिन इनका एक नुकसान भी है। इसके बाद हमारे सिन शिफ्ट होकर दूसरा जगह पर आ जाता है, जहां पर हम देखते हैं एक मधुमक्खी टैंशन की दोस्तों पर नजर रख रही होती है। वही रिंग रोंग रोंग जियून से कहते हैं, तुम पूरी तरह से रिकवर हो गई हो, इस पर मुझे यकीन नहीं हो रहा है। इस पर जियून सभी लोगों से thanks बोलती है और कहती है, तुम लोगों ने सीगॉट आयरलैंड में जो कुछ भी मेरे लिए किया था वो सब मैं महसूस कर सकती थी। इस पर मोटू अपनी तारीफ करते हुए कहता है, मैंने और टैंशन ने तो बड़े ग्रैंड सी सॉल मास्टर को भी हराया था। इस पर ऑस्कर हंसते हुए कहता है, हाँ हमें पता है, इसके बाद तुम्हें शार्क बाय ने परेशान किया था। यह सुनकर मोटू चिल्लाने लगता है। तभी वर्ल्ड बर्ड की बेटी इन्हें शांत कराते हुए कहते हैं, हाँ हाँ ठीक है मोटू, तूने वहां पर बहुत कुछ किया था। जिस पर मोटू उसे फ्लर्ट करते हुए कहता है, मेरी वाइफ मुझे अच्छे से जानती है। यह सुनते ही ओल्ड वर्ल्ड की ग्रैंड डॉटर उसे पीटने लगती है और कहते हैं, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई कि तूने मुझे अपनी वाइफ कहा। यह देखकर वहां पर मौजूद सारे लोग हंसने लगते हैं। तभी दाई मुबाई और कैट गर्ल यहाँ पर आ जाता है और कहता है, मोटो तुम फिर से शुरू हो गए। इस पर मोटो कहता है, यह प्यार है। तभी जियून ने दो सोल बोन निकालती है, उनमें से एक गोस्ट मास्टर की सोल बोन को कैटगर्ल को दे देती है और दूसरा सोल बोन को दाई मुबई को दे देती है और कहते हैं, टैंशन ने इसे तुम्हें देने के लिए कहा है क्योंकि यह सेंसिटिव सोल मास्टर के लिए सूटेबल है। इस पर मोटू कहता है, क्यों ना तुम दोनों इन दोनों सोल बोन को ऑब्जर्व अप कर लो, जिसे तुम्हारे सोल पावर भी बढ़ जाएगी। इसके बाद दाई मुबई और कैट गर्ल दोनों ही एक साथ ऑब्जर्व अप करने लगते हैं। उसके बाद थोड़ी ही देर में वो दोनों सोल बोन इनके साथ अटैच हो जाते हैं। इसके बाद हमारा सीन शिफ्ट होकर के फिर से एम्परर की मीटिंग पर आ जाता है। वहां पर टैंशन कहता है, मुझे बैटलफील्ड के बारे में ज्यादा जानकारी नहीं है, इसलिए मार्शल जीलांग से सहमत हूँ, लेकिन फिर भी मैं बताना चाहता हूँ कि ऐसे लोग उनके पास सोल स्पिरिट नहीं है, उनके लिए बैटलफील्ड पूरी तरह से डिफरेंट होता है। इस पर मार्शल जीलांग कहते हैं, हाँ मुझे पता है, क्योंकि सोल मास्टर के पास स्पेशल पावर होती है, इसलिए उनका एक अलग इम्पैक्ट होता है। इसलिए तांग हाओ आर्मी को लीड करने के लिए आ रहे हैं, क्योंकि हमारे सोल मास्टर को मार्शल सोल हॉल के सोल मास्टर से डिपेंड करेंगे। इसके अलावा मैं उन्हें हराने के लिए और लोगों को भेज रहा हूँ। इस पर टैंक्शन कहता है, अगर बीबी डोंग अपनी सोल मास्टर से पीछे से हमारे ऊपर हमला कर दिया तो ए रेजिमेंट हमारे लिए काफी नहीं होंगे। जहां तक मैं बीबी डोंग और मार्शल सोल एम्पायर को जानता हूं, हमारे नॉर्मल डिफेंस किसी काम के नहीं है, इसलिए मार्शल जी लांग प्लीज इस पर ध्यान दीजिएगा। यह सुनकर के एम्परर सुबैंग पूछते हैं, टीचर आपका क्या मतलब है? इसके बाद हमारे सीन शिफ्ट होकर के अगले दिन पर आ जाता है, जहां पर टैंक्शन और उनके दोस्तों एक जगह पर खड़े होकर आर्मी को प्रोटेक्ट करने के लिए आए हुए होते हैं। तभी मोटू टैंक्शन से कहता है, तुम मुझे अच्छी तरह से समझते हो। उसके बाद ऑस्कर कर बताता है, अगर हम लोग आर्मी के साथ चलते हैं तो थोड़ी भी कल्टीवेशन नहीं कर पाएंगे, लेकिन यह बात भी ठीक है कि हमें इन सामान को उस जगह पर पहुंचाना है। तभी रिंग रोंग रोंग पूछती है, क्या मार्शल सोल हाल सच में हमारे फूड पर अटैक करेगा? जिस पर टैंक्शन कहता है, अगर मैं बीबी डोंग की जगह पर होता तो ऐसा जरूर करता, क्योंकि खाने के बिना कोई भी आदमी लड़ नहीं सकता है, इसलिए हम लोगों को सावधान रहना चाहिए। इसके बाद ऑस्कर कहता है, अच्छा होगा कि वह लोग यहाँ पर ना आए, लेकिन वो लोग यहाँ पर आते हैं तो हम लोग उसके साथ फाइट करेंगे। इसके बाद हमारे सीन शिफ्ट होकर के एल्डर यूगॉन और उनकी दोस्तों पर आ जाता है। अपने ट्रूप से कहता है, जल्दी करो, हमें वहाँ पर टाइम पर पहुँचना है। उसके बाद वो इन लोगों को तो ग्रुप में बांट देता है और कहता है, हमें वहाँ पर सबसे पहले पहुँच करके उनके खाने को बर्बाद करना है। इसके बाद और सोचने लगता है, जब से टैंक्शन ने गोस्ट मास्टर को मारा है हुहन हॉल में मेरी पोजीशन खराब हो गई है। इसके बाद मुझे इस तरह की काम करना पड़ रहा है। इसके बाद मैं खाने को बर्बाद कर दूं, मैं टैंक्शन को भी देख लूंगा। इसके बाद टैंक्शन और उनके दोस्तों को दिखाते हैं, वो लोग फूड सप्लाई के साथ आगे बढ़ रहे थे। वही मोटू टैंक्शन से कहता है, हमें 5 दिन हो गए हैं और हम लोग कैंप पर पहुंचने वाले हैं, लेकिन अभी तक कुछ भी नहीं हुआ है। इस पर टैंक्शन कहता है, फिर भी हमें सावधान रहना चाहिए। उसी समय वहां पर ओल्ड बर्ड की ग्रैंड डॉटर आ जाती है और बताती है, यहाँ पर कुछ अजीब चीजें हो रही हैं, क्योंकि मैंने अभी अभी यहाँ पर 2 सोल मास्टर की ग्रुप को देखा है, वो लोग तेजी से बढ़ रहे हैं। इस पर टैंक्शन कहता है, मैं और जिवू एक साथ जाएंगे। उसके बाद रिंग रोंग रोंग और डाई मुबई कैटगर्ल यहाँ पर रहेंगे ताकि यह लोग यहाँ पर गार्ड कर सके। इसके बाद हम जैसे ही उन लोगों को मार देंगे, हम लोग वापस आकर यहीं पर मिलेंगे। इसके बाद यह लोग यहाँ से निकल जाते हैं। जिसके बाद रास्ते में जिवू ने कुछ टावर को देखकर पूछती है, आखिर ये किस लिए है? जिस पर टैंक्शन बताता है, इन टावर्स में ट्रूप्स रहते हैं, इनके पास डिफेंस के लिए डेडली क्रॉसबो होते हैं। तभी ओल्ड बर्ड सेक्ट की कुछ गार्ड्स आते हैं और कहते हैं, हमारे दुश्मन कुछ ही दूरी पर है, इसलिए हमें सावधान रहना होगा।
इस टैंक्शन कहता है, तुम लोग इस जगह पर नजर रखो, मैं आगे जाऊंगा। इसके टैंक्शन वेस्ट सी पिरामिड को यूज करता है और इनविजिबल होकर आगे चला जाता है। उसके बाद हम देखते हैं वो सारे फूड सप्लाई अंदर चले जाते हैं। इसके बाद हमारा सिन शिफ्ट होकर के एल्डर यूगॉन के पर आ जाते हैं और कहता है, वहां पर अटैक करो, कुछ भी मत छोड़ना। यहाँ पर हमारे एपिसोड कंप्लीट हो जाती है। I hope guys आपको वीडियो अच्छी लगी होगी।